आज हम बात करने वाले हैं Surendra Mohan Pathak, मशहूर उपन्यासकार Surendra Mohan Pathak के कलम से निकली एक और suspense thriller murder mystery novel के बारे में। और इस novel का शीर्षक है PANCHWA NISHAAN। इस कहानी का हीरो है अपना SUDHIR KOHLI, जो दिल्ली का एक मशहूर प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर है, प्राइवेट डिटेक्टिव है। अब SUDHIR KOHLI जिस गुत्थी में फंसता है इस novel में, आइए पहले मैं आपको उस गुत्थी के बारे में बता देता हूँ। अब SUDHIR KOHLI अपने फ्रेंड, अपने दोस्त डॉक्टर प्रदीप कोठारी के साथ एक बार में बैठ के शराब पी रहा है। रात के करीब 12 बजने वाले हैं और वो लोग एंजॉय कर रहे हैं वहाँ पर कि तभी सेक्रेटेरियल सर्विस से उस बार के टेलीफोन नंबर पे डॉक्टर प्रदीप कोठारी के लिए एक फ़ोन आता है। तो वहाँ का एक आदमी वो फ़ोन लाके डॉक्टर प्रदीप कोठारी को देता है और जब प्रदीप कोठारी फ़ोन पे बात करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनकी एक बहुत ही अमीर पेशेंट उनसे इमीडिएटली उनके क्लिनिक पे मिलना चाहती है और वो वहाँ के लिए निकल चुकी है। इसलिए प्रदीप कोठारी को भी अपने क्लिनिक पहुँचना है, जो करीब 10-15 मिनट की दूरी पर है उस बार से। नाउ यहाँ पर सेक्रेटेरियल सर्विस के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि ये कहानी उस ज़माने में लिखी गई है जब मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करते थे और लैंडलाइन भी हर किसी के पास नहीं हुआ करता था। बट ये जैसे कि ये डॉक्टर है, डॉक्टर प्रदीप कोठारी बहुत बड़े डॉक्टर है दिल्ली के, तो उन्होंने क्या किया था, एक सेक्रेटेरियल सर्विस का, सेक्रेटेरियल सर्विस को अपॉइंट किया था। उसमें क्या होता है कि वो सेक्रेटेरियल सर्विस 24/7 चालू रहता है और आप चूंकि आपके पास मोबाइल नहीं है, उस समय मोबाइल नहीं था, तो अगर आप अपने क्लिनिक से या घर से बाहर निकलते हैं, कहीं जा रहे हैं, तो आप वहाँ पर एक मैसेज छोड़ सकते हैं कि मैं अभी इस समय से इस समय तक वहाँ पर रहूँगा, अगर कोई अर्जेंट मैसेज आता है तो इस नंबर पे कॉल करके मुझे रीच किया जा सकता है। ये मैसेज आप वहाँ छोड़ सकते हैं। तो जब भी किसी को आपसे बात करने की ज़रूरत होगी तो आपके द्वारा दिया गया वो सेक्रेटरियल सर्विस पे नंबर पे वो फ़ोन करेगा और वहाँ से आपका मैसेज उसे मिल जाएगा। तो ये बेसिकली कॉन्सेप्ट है सेक्रेटेरियल सर्विस का। तो डॉक्टर प्रदीप कोठारी को अपने सेक्रेटेरियल सर्विस के थ्रू ये मैसेज मिलता है। अब चूंकि वो क्लाइंट जो उसकी, उसका जो क्लाइंट है वो लेडी बहुत ही मालदार पार्टी है और उसे ना नहीं किया जा सकता है, तो वो प्रदीप कोठारी कहता है कि ठीक है, अपने दोस्त को बोलता है कि तुम इधर ही रुको, मैं जाता हूँ और उससे मिलता हूँ और मिल के 10-15 मिनट में आ जाता हूँ अपने क्लिनिक से। तो वो SUDHIR KOHLI को बार में छोड़कर निकल जाता है अपने क्लिनिक की तरफ।
बीस, पंद्रह बीस मिनट के बाद वो वापस जब बार में आता है तो उसके होश उड़े हुए हैं, वो बौखलाया हुआ है। वो तुरंत SUDHIR KOHLI की बाह पकड़ के उसको खींच के बाहर लेके जाता, बोला चल मेरे को तेरे से अर्जेंट बात करनी, मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ। SUDHIR KOHLI को समझ में नहीं आ रहा, उसे रोकने की कोशिश करता, बता तो सही, बोला नहीं नहीं तू चल पहले यहाँ से बाहर चल। उसे घसीट के बाहर लेके जाता है और वहाँ पर बाहर जाके उसे बताता है कि क्लिनिक में उससे एक आदमी का कत्ल हो गया है। अब SUDHIR KOHLI चौंक गया, बोला तुम तो अपनी एक पेशेंट से मिलने के लिए गए थे, तो वहाँ पर ये आदमी कहाँ से आ गया और उसका कौन है आदमी, कैसे उसका कत्ल हो गया? तो वो बताता है कि वो जो इंसान था वो उसकी सेक्रेटरी का हस्बैंड था। अब वो सेक्रेटरी का हस्बैंड वहाँ आकर उसे धमकी दे रहा था और धमकी देते समय उसने उसके हाथ में उसका पिस्टल, जो डॉक्टर प्रदीप कोठारी का पिस्टल था वो अपने कब्ज़े में करके रखा था, उसने उसको धमकी दी और उसी में हाथापाई हुई और हाथापाई में डॉक्टर प्रदीप कोठारी से गोली चल गई और गोली उस इंसान को लगी और वो इंसान वहाँ मर गया। और ये डॉक्टर जो है वहाँ से फ़ोन नहीं कर सकता था क्योंकि वहाँ फ़ोन का जो लाइन था वो काट दिया गया था, इसलिए वो दौड़ा दौड़ा यहाँ पर वापस बाहर में आया और वो SUDHIR KOHLI को अपने साथ लेके जा रहा है। अब जब ये लोग SUDHIR KOHLI, अ, SUDHIR KOHLI और डॉक्टर प्रदीप कोठारी क्लिनिक पे पहुँचते हैं तो वहाँ पर इनको एक डबल झटका लगता है। अब डबल झटका ये है कि जिस कमरे में उस आदमी की लाश पड़ी थी, जैसे ही उस कमरे में एंटर करते हैं तो चौंक जाते हैं कि वहाँ से उस आदमी की लाश गायब है और वो पिस्टल भी गायब है। उसकी जगह पर प्रदीप, डॉक्टर प्रदीप कोठारी की प्रेजेंट सेक्रेटरी, उसकी लाश पड़ी हुई है। और जब उसका मुआयना किया जाता है तो पता चलता है कि किसी ने उसका गला घोंट कर उसे मार दिया। अब SUDHIR KOHLI और डॉक्टर कोठारी चकरा जाते हैं कि भैया ये क्या मामला है, मैंने तो मर्डर किया एक आदमी का, अब वो आदमी की लाश लापता है और उसकी जगह उसकी सेक्रेटरी की लाश, मतलब हस्बैंड, वो सेक्रेटरी जो थी उसका हस्बैंड था जिसको प्रदीप कोठारी ने मारा। अब वो लाश तो कहाँ गई, क्या चल के निकल गई, ऐसे कैसे हो सकता है? और अगर वो गायब भी हो गई है तो उसकी वाइफ की लाश यहाँ पर कैसे आई, किसने किया ये?
तो ये पूरा मामला है इस पूरे केस का। अब SUDHIR KOHLI जो अपना, जो इस डॉक्टर प्रदीप कोठारी को अपना दोस्त मानता है, अब उसे ये केस सॉल्व करना है और अपने दोस्त को बचाना है। तो यहाँ से शुरू होती है कहानी की। अब इस कहानी में बहुत सारे किरदार जुड़े हुए हैं। जैसे इस कहानी का हर किरदार जो है उसमें से कोई भी किरदार दूध का धुला हुआ नहीं है। हर किसी का कहीं ना कहीं किसी न किसी के साथ पेंच अड़ा हुआ है और कोई ना कोई लफड़े में वो फंसा हुआ है। इवन प्रदीप कोठारी जो है, यूँ तो वो बहुत बड़ा डॉक्टर है शहर का, बट वो भी दूध का धुला नहीं है। वो भी एक रसिया किस्म का इंसान है। उसका अपने सेक्रेटरी के साथ काफ़ी अफेयर चलता है। इससे पहले भी काफ़ी सारे सेक्रेटरीज़ के साथ उसका अफेयर हो चुका है और उसकी शादी भी उसी की एक सेक्रेटरी से हुई थी और अभी उनके दो बच्चे हैं। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि अभी उसकी डॉक्टर प्रदीप कोठारी की जो वाइफ है उसका अफेयर एक और डॉक्टर के साथ चल रहा है और बात तलाक तक पहुंची है। अब तलाक में जब डॉक्टर कोठारी बहुत एक मालदार पार्टी है तो उसे उसकी वाइफ बहुत सारा पैसा ऐंठना चाहती है, तो उससे बचने के लिए ये दोनों जो हैं आपस में ही एक दूसरे के खिलाफ सबूत इकट्ठा कर रहे हैं ताकि वो एक दूसरे को ब्लैकमेल कर सके और एक सेटलमेंट जो आए वो कम डॉक्टर कोठारी के फेवर में आए। अब इसी तामझाम में एक फ़ोटोग्राफ़र भी घुसा हुआ है, ग्लैमर फोटोग्राफ़र है, वो मॉडल्स की तस्वीरें खींचता है, खूबसूरत लड़कियों की तस्वीरें खींचता है और उनको मॉडलिंग के लिए प्रमोट कर रहा है। तो ये बंदा भी अपना दूसरे के तवे पे अपनी रोटी सेकने के चक्कर में लगा हुआ है। तो हर किरदार यहाँ पर दूसरे का फ़ायदा उठाकर अपनी जेब भरना चाह रहा है। तो इस पूरे चक्कर में SUDHIR KOHLI को सही क्लूज़ को लेते हुए आगे बढ़ना है और इस केस को सॉल्व करना है। अब इसके अलावा SUDHIR KOHLI अपने खुद के लफड़े में भी फंसा हुआ, उसकी लाइफ के, पर्सनल लाइफ के भी लफड़े हैं जो वो सुलझाने की कोशिश कर रहा है, जहाँ पर वो गैंगस्टर वगैरह से इन्वॉल्व होता है, मार कुटाई होती है, जहाँ पर एक बार तो वो मरते मरते बचता है। तो आप सभी जानते हैं कि SUDHIR KOHLI तो ये केस को छोड़ने वाला नहीं है और वो इस केस को सॉल्व करके ही रहेगा। लेकिन इस सॉल्व केस को सॉल्व करने में उसे क्या-क्या पापड़ बेलने पड़ेंगे, कैसे वो कातिल को सामने लेके आएगा, पूरी कहानी उसके इस जर्नी पर है। अब एक murder mystery जब हम पढ़ते हैं तो murder mystery में जिस भी किरदार को इंट्रोड्यूस किया जाता है वो हर एक किरदार कहीं ना कहीं कनेक्टेड रहता है मेन कहानी के साथ। और इस murder mystery में एक चीज़ समझ में आती है कि आप किसी भी इंसान के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते हो। भले ही वो इंसान बोले कि हाँ कत्ल उसने किया है, लेकिन उस पे भी भरोसा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हो सकता है कि वो किसी के दबाव में आके कह रहा है या कुछ कहानी है जिसके पीछे वो बोल रहा है कि हाँ कत्ल उसने किया है। तो इस पूरी कहानी को में कुछ सवाल उठते हैं जिसे एज ए रीडर आप अपने दिमाग में रख सकते हैं। यहाँ पर डॉक्टर प्रदीप कोठारी कहते हैं कि उन्होंने इस इंसान का खून किया है, लेकिन क्या वाकई प्रदीप कोठारी ने वो खून किया है? और अगर खून किया है तो लाश गायब कहाँ से हो, कहाँ हो गई? और गायब तो हुई, उसका क्लिनिक जब वो वहाँ से निकले थे तो उसका क्लि-, दरवाज़ा, क्लिनिक का दरवाज़ा उन्होंने बंद किया था। और जब SUDHIR KOHLI के साथ वो पहुँचे और दरवाज़ा खोला तो लड़की की लाश वहाँ पर कहाँ से आ गई? दरवाज़ा किसने खोला और लाश अपने आप चल के कहाँ चली गई? तो कौन है इस सब के पीछे? क्या ये पूरा एक जाल बिछाया जा रहा है डॉक्टर कोठारी को फंसाने के लिए, उनको ब्लैकमेल करने के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसा उनसे ऐंठा जा सके, क्योंकि वो एक बहुत ही मालदार पार्टी है। ये पूरी कहानी SUDHIR KOHLI को सॉल्व करनी है। तो कहानी बहुत ही मज़ेदार है। पहले ही चंद पन्नों में कहानी का प्लॉट रिवील होता है और वो आपको जकड़ लेता है। और कहानी का पेस, कहानी की रफ्तार भी बहुत अच्छी है, वो काफ़ी तेज़ी से दौड़ती है आगे और आपके मन में लगा रहता है कि हाँ कौन है कातिल, क्या हो रहा है, अब ये कहाँ से नया लफड़ा आ गया है, इसको कैसे सॉल्व किया जाएगा। इस तरह से कहानी काफ़ी अच्छी स्पीड में बढ़ती है। तो आप जब इस कहानी को पढ़ें तो डायलॉग के ऊपर इतना ध्यान मत दीजिएगा। डायलॉग मैं बार-बार कहता हूँ कि Surendra Mohan Pathak साहब का जो डायलॉग जो है वो इतना कोई दमदार नहीं निकल पाता है। अगर उन्होंने कैरेक्टर, जो जितने किरदार उन्होंने इंट्रोड्यूस करते हैं उनके कैरेक्टराइजेशन और डायलॉग्स पे अगर थोड़ा और अच्छे से काम किया होता तो काफ़ी और मज़ा आता इस novel को पढ़ने के लिए। बट कहानी के मामले में कहानी बड़ी ही अच्छी है, बड़ी ही इंटरेस्टिंग है।
और अगर मुझे इसको रेट करना होगा तो मैं कहानी के ऊपर इसे पाँच में से चार स्टार की रेटिंग दूंगा। इतनी अच्छी लगी मुझे कहानी, काफ़ी ज़बरदस्त लगी। तो अगर आप कहेंगे कि क्या मैं इस novel को रिकमेंड करूंगा अगर आपने नहीं पढ़ा है, तो ऑब्वियसली मैं चाहूँगा कि अगर आप एक murder mystery suspense thriller के फ़ैन हैं तो आप इस novel को ज़रूर पढ़िए। और अगर आप में से कई लोगों ने इस novel को पढ़ा होगा, तो अगर आपने इस novel को पढ़ा है तो आपको यह novel कैसा लगा, कमेंट में जाके बताइएगा कि आपको इस novel के बारे में क्या विचार है। तो आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी एक नए novel के साथ, एक नए novel की कहानी के साथ।